Hello, good morning all of you. मैं विवेक कुमार लेकर उपस्थित हूँ today current affairs GK MCQs. साथियों, आज 17 मई 2020 वार रविवार के करंट अफेयर की हम बात करते हैं। मेरे प्यारे साथियों, कोरोना वायरस महामारी चल रही है, इसलिए करंट अफेयर्स लोग देख नहीं रहे, तो प्लीज़ video पूरा देखें, आज का क्वेश्चन ऑफ द डे देखें, उसका आंसर Comment box में ज़रूर दें। साथियों, आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले हम बात करते हैं कल के हमारे पूछे गए क्वेश्चन की। लास्ट डे हमने क्वेश्चन ऑफ द डे में पूछा था कि भारत में कोविड उन्नीस मरीजों की जांच हेतु किस नाम की परीक्षण मशीन को राष्ट्र को समर्पित किया गया है। Option A Cobas उन्नीस सौ, ऑप्शन बी कोबास दो हज़ार उन्नीस, ऑप्शन सी कोबास बत्तीस सौ और ऑप्शन डी कोबास अड़सठ सौ। और साथ ही उस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था? कोबास अड़सठ सौ, जो कि परीक्षण मशीन है जिसे राष्ट्र को समर्पित किया गया है। यह समर्पित ये इस प्रकार की एक मशीन है जिसको केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने भारत को कोविड उन्नीस मरीजों की जांच के लिए समर्पित किया है। और यह पहली ऐसी परीक्षण मशीन है, कौन सी? ये वाली जो मशीन है, यह ऐसी पहली परीक्षण मशीन है जिसे सरकार ने कोविड उन्नीस यानी कि कोरोना वायरस महामारी के मरीजों की जांच के लिए खरीदा है और इसे राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र एन सी डी सी में स्थापित किया गया है। डॉक्टर हर्षवर्धन ने एन सी डी सी के नियंत्रण कक्ष और परीक्षण प्रयोगशालाओं को दौरा किया और कोविड उन्नीस परीक्षण की वर्तमान स्थिति की समीक्षा की। तो लास्ट डे का जो क्वेश्चन था हमारा, उसका राइट आंसर क्या था? ऑप्शन डी कोबास अड़सठ सौ। साथियों, आज का क्वेश्चन ऑफ द डे आपको video के लास्ट में मिलेगा, इसलिए आप video को पूरा देखें, कंप्लीट देखें, कमेंट जरूर करें क्वेश्चन का। और मॉर्निंग सवा पाँच लाइव हमारा प्रीमियर चलता है, तो वहाँ पर भी आप कमेंट कर सकते हैं, चैट बॉक्स में चैट कर सकते हैं, मैं आपके साथ ऑनलाइन रहूँगा। अपने लक्ष्य को ऊंचा रखो, अपने लक्ष्य को ऊंचा रखो और तब तक मत रुको जब तक आप इसे साबित नहीं कर लेते या हासिल नहीं कर लेते। अपने लक्ष्य को हाई ऊंचा रखो और तब तक मत रुको जब तक आप इसे हासिल नहीं कर लेते हैं। और इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए हमारा लक्ष्य क्या है? Competition एग्जाम क्लियर करना। तो हमारे लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आइए शुरू करते हैं आज का हमारा करंट अफेयर्स जी के क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से, क्योंकि करंट अफेयर्स आपकी प्रतिस्पर्धी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। साथियों, क्वेश्चन संख्या फर्स्ट है कि जी ट्वेंटी देशों की वर्चुअल व्यापार और निवेश मंत्रियों की दूसरे संस्करण की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है?
Option A Amit Shah, option B Narendra Modi, option C Piyush Goyal और ऑप्शन डी राजनाथ सिंह। साथियों, अभी हाल ही में जी ट्वेंटी देशों की वर्चुअल व्यापार और निवेश मंत्रियों की दूसरे संस्करण की बैठक हुई, जिसमें भारत का प्रतिनिधित्व किया केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने इस बैठक का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा प्रतिनिधित्व किया भारत की तरफ से। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है पीयूष गोयल। बात करते हैं इस मीटिंग की और उसके बाद जी ट्वेंटीज की। सऊदी अरब की अध्यक्षता में यह बैठक हुई और इस बैठक का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया। इस बैठक की जो अध्यक्षता है वो निवेश मंत्री खालिद अल फलेह की उपस्थिति में सऊदी के वाणिज्य मंत्री माजिद अल कासमी द्वारा की गई। और इस बैठक के दौरान जो ये बैठक हुई थी, इस बैठक के दौरान भारत के प्रतिनिधि ने अपने संबोधन, भारत के प्रतिनिधि कौन, केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने अपने संबोधन में जी ट्वेंटी देशों से सस्ती दवाओं, उपचारों और टीकों को किफायती कीमतों तक पहुंचना का आग्रह किया है। इसके अलावा इस बैठक में जी ट्वेंटी राष्ट्रीय और सीमाओं से पार जाकर नैदानिक और सुरक्षात्मक उपकरणों के साथ साथ स्वास्थ्य पेशेवरों की पहुंच सुनिश्चित करने की भी अपील की गई है, जहां उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरतें हैं। कोविड उन्नीस महामारी को लेकर यह बैठक आयोजित की गई थी। साथियों, यहाँ पे बात करते हैं जी ट्वेंटी। जी ट्वेंटी है क्या? तो जी ट्वेंटी यानी कि जी ट्वेंटी जो है बीस सदस्यीय समूह अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहयोग का प्रमुख मंच है, जो हर महाद्वीप के विकसित और विकासशील दोनों देशों के नेताओं को एक मंच पर लाता है। जी ट्वेंटी जो सदस्य देश है उनकी बात करें तो जी ट्वेंटी सदस्य देशों में अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, कोरिया गणराज्य, तुर्की, ब्रिटेन, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपीय संघ ये शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या दो, निम्नलिखित में से कौन सा देश कोविड उन्नीस महामारी को आधिकारिक रूप से रोकने वाला यूरोप का पहला राष्ट्र बन गया है? Option A Slovenia, option B Czechoslovakia, option C Hungary और ऑप्शन डी ऑस्ट्रिया। तो साथियों, कोविड उन्नीस महामारी को आधिकारिक रूप से रोकने वाला यूरोप का पहला राष्ट्र बन गया स्लोवेनिया। तो ऑप्शन ए राइट आंसर वह स्लोवेनिया। और अब स्लोवेनिया ने अन्य यूरोपीय देशों से प्रवेश करने वाले लोगों पर भी सख्त प्रतिबंध लगा दिया है, क्योंकि इटली, ऑस्ट्रिया, हंगरी और क्रोएशिया से जुड़े दो मिलियन से अधिक लोगों के देशों में महामारी घोषित किए जाने के बाद कोविड उन्नीस के चौदह सौ चौंसठ मामले सामने आए और जिनमें एक सौ तीन की मौत यूरोप में हो चुकी है। इसके अलावा सरकार ने कई प्रतिबंधों में छूट भी दे दी है। किसने? स्लोवेनिया की जो सरकार है उसने कई प्रतिबंधों में छूट भी दी है जो बीमारी के प्रसार को कम करने के लिए लगाए गए थे, जैसे कि सभी दुकान और ड्राइविंग स्कूलों को अपनी सेवाएं फिर से शुरू करने की हरी झंडी दे दी गई है। बात करते हैं स्लोवेनिया की, तो स्लोवेनिया जो है वो यूरोपीय संघ का राष्ट्र है और इसके प्रधानमंत्री कौन है? जनेजा जनाजा। स्लोवेनिया की राजधानी है लुजुबलजाना और इसकी मुद्रा है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या तीन, अमेरिकी सशस्त्र बल में सेवा करने वाले पुरुषों और महिलाओं के सम्मान में हर साल यूएस आर्म्ड फोर्स डे यानी कि अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए मई महीने के पहले शनिवार को, ऑप्शन बी मई महीने के दूसरे शनिवार को, ऑप्शन सी मई महीने के तीसरे शनिवार को और ऑप्शन डी मई महीने के चौथे शनिवार को। साथियों, अमेरिकी सेना में पुरुषों और महिलाओं के सम्मान के लिए हर साल यूएस आर्म फोर्स डे मनाया जाता है, यानी कि अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस मनाया जाता है। और यह सशस्त्र सेना दिवस मनाया कब जाता है? हर महीने के तीसरे शनिवार को, मई महीने के तीसरे शनिवार को मनाया जाता है। और मई महीने का तीसरा शनिवार यानी कि थर्ड सैटरडे इन मई, और इस बार का जो मई का तीसरा शनिवार है वो कौन सा है? सोलह तारीख का। तो इस बार यूएस आर्म फोर्स डे यानी कि अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस कब मनाया गया? सोलह मई को। और यह दिन सशस्त्र बलों द्वारा निभाई जाने वाली बहुमूल्य भूमिका के बारे में नागरिकों को शिक्षित करने के लिए अहम भूमिका निभाता है। इसमें जो ये ये दिवस है, इसमें सशस्त्र सेना जो दिवस है, इसमें अमेरिकी सेना की सभी छह शाखाओं का एक संयुक्त उत्सव है, जिसमें सेना, वायुसेना, अमेरिका की marine corps, coast guard, US navy और हाल ही गठित गई स्पेस फोर्स, ये सब शामिल है। ये सब इसको एक उत्सव के रूप में मनाती है। बात करते हैं यूएस आर्म फोर्स डे यानी कि अमेरिकी सशस्त्र सेना दिवस की। तो सशस्त्र सेना दिवस के इतिहास की बात की जाए तो सशस्त्र सेना दिवस अमेरिकी राष्ट्रपति हैरी एस ट्रूमैन द्वारा सशस्त्र सेना दिवस को शुरू करने का प्रयास किया गया था। इकतीस अगस्त उन्नीस सौ उनचास को रक्षा सचिव लुई जॉनसन ने अलग-अलग सेना, नौसेना, मरीन कॉर्प्स, अमेरिकी तटरक्षक बल और वायुसेना के दिनों को आपस में तालमेल बनाने के रूप में इस दिन की शुरुआत की थी, इस दिन को बनाने की घोषणा की थी। जो पहला सशस्त्र सेना दिवस था वह बीस मई उन्नीस सौ पचास को मनाया गया और जिसकी परेड कहाँ हुई? वाशिंगटन के ब्रैम्पटन में आयोजित की गई। और जॉन एफ कैनेडी ने वर्ष उन्नीस सौ इकसठ में सशस्त्र सेना दिवस को राष्ट्रीय अवकाश के रूप में घोषित किया। यह अमेरिका का दिवस है तो अमेरिका की राजधानी क्या है? वाशिंगटन डीसी। और राष्ट्रपति वर्तमान में कौन है? डोनाल्ड ट्रंप, ट्रंप हुआ।
सौ करोड़ खर्च किए, भारत आया, वापस गया, कुछ नहीं मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या चार, निम्नलिखित में से किस प्रौद्योगिकी संस्थान के शोधकर्ताओं द्वारा M I R A H D Covid उन्नीस डैशबोर्ड नामक एक इंटरेक्टिव कोविड उन्नीस डैशबोर्ड विकसित किया गया है? Option A I I T Delhi, option B I I T Gandhinagar, option C I I T Roorkee और ऑप्शन डी I I T Kanpur. साथियों, अभी हाल ही में M I R A H D Covid उन्नीस डैशबोर्ड नामक एक इंटरेक्टिव कोविड उन्नीस डैशबोर्ड विकसित किया गया है और यह विकसित किसने किया? I I T Gandhinagar. Option B right answer, I I T Gandhinagar. I I T Gandhinagar कहाँ पर है? यह है आपकी गुजरात में। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी वर्तमान में, और हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का यह गृह राज्य है। और इस डैशबोर्ड का उद्देश्य क्या है? इस डैशबोर्ड का उद्देश्य है इस संकट के समय, कौन सा संकट चल रहा है? कोविड उन्नीस महामारी का जो संकट चल रहा है, कोविड उन्नीस, इसके संकट के समय अनुसंधान समर्थित निर्णय लेने के लिए हितधारकों और जनता को महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करना है। बात करते हैं इस इंटरेक्टिव डैशबोर्ड की। तो यह इंटरेक्टिव जो डैशबोर्ड है, कोरोना वायरस के अनुसार टेस्टिंग की योजना बनाने में प्रशासन, अस्पतालों और लोगों की सहायता करने में सक्षम है। इसके अलावा साथ ही यह लॉकडाउन के बाद विभिन्न परिदृश्यों में सामुदायिक संक्रमण को रोकने में भी मदद करेगा। यह डैशबोर्ड शहरी स्तर पर विभिन्न महामारी विज्ञान परिदृश्य विशिष्ट जानकारी प्रदान करता है और जटिल सामाजिक और अत्याधुनिक महामारी फैलाने वाले मॉडल के साथ पैटर्न को जोड़ता है। यदि ड्राइव थ्रू टेस्टिंग को लागू करने का निर्णय लिया जाता है तो यह शहर के सबसे महत्वपूर्ण इलाकों की जानकारी हितधारकों के साथ साथ साझा करने में भी सक्षम है। यह जो डैशबोर्ड है वह। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या पाँच, हर साल प्रकाश के विज्ञान, संस्कृति और कला, शिक्षा एवं सतत विकास के साथ साथ चिकित्सा, संचार और ऊर्जा के रूप में विविध क्षेत्रों में भी आम भूमिका निभाने के लिए इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट दुनिया भर में कब मनाया जाता है? ऑप्शन ए दस मई को, ऑप्शन बी बारह मई को, ऑप्शन सी चौदह मई को और ऑप्शन डी सोलह मई को। तो साथियों, इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट्स मनाया कब जाता है? सोलह मई को। ऑप्शन डी राइट आंसर सोलह मई। साथियों, बात की जाए इस दिन की और इस की यह दिन क्यों फेमस है, तो इस दिन के बारे में बात की जाए तो इस दिन को इसके अलावा यह दिन 1960 में भौतिकी विज्ञान और इंजीनियर थियोडोर मेमन द्वारा लेजर के पहले सफल संचालन की वर्षगांठ का भी प्रतीक है। कौन सा? International day of lights.
और यह दिन दुनिया भर में समाज के विभिन्न क्षेत्रों को उन गतिविधियों में शामिल होने में सक्षम बनाता है जो ये प्रदर्शित करती है कि विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कला और संस्कृति यूनेस्को के लक्ष्यों को प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं, अर्थात कैसे शांतिपूर्ण समाजों की नींव का निर्माण किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या छह, केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा डिजिटल प्रणाली के माध्यम से आदिवासी युवाओं को मेंटरशिप प्रदान करने के लिए किस नाम से कार्यक्रम शुरू किया गया है? Option A goal, option B Saksham, option C digital India, option D leaders. साथियों, अभी हाल ही में आदिवासी युवाओं को मेंटरशिप प्रदान करने के लिए केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा डिजिटल प्रणाली के तहत एक कार्यक्रम शुरू किया गया और इस कार्यक्रम का नाम क्या है? गोल, जी ओ ए एल। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है डिजिटल मोड के माध्यम से आदिवासी युवाओं को सलाह प्रदान करना और आदिवासी युवाओं की छिपी प्रतिभाओं की खोज करने के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करना है। इससे क्या होगा? इससे आदिवासी जो युवा है उनका व्यक्तिगत विकास होगा और उनके समाज के विकास के उत्थान में भी योगदान होगा। बात करते हैं गोल कार्यक्रम की। तो गोल कार्यक्रम को क्या कहते हैं? गोइंग ऑनलाइन एज लीडर्स कार्यक्रम। और यह जो कार्यक्रम है जनजातीय कार्य मंत्रालय के साथ शुरू की गई फेसबुक इंडिया की संयुक्त पहल है। मतलब एफ बी प्लस में जनजातीय, मतलब एस टी जो मिनिस्ट्री है उसकी। इस कार्यक्रम के वर्तमान चरण में 5000 आदिवासी युवाओं को सशक्त बनाने का लक्ष्य रखा गया है, ताकि ये डिजिटल प्लेटफॉर्म की पूरी क्षमता के साथ साथ व्यापार करने के नए तरीकों को समझने, तलाशने और घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय बाजारों से जुड़ने के लिए साधन मिल सके। इस कार्यक्रम में दो मेंटीज के लिए एक मेंटर होगा, मतलब दो लोगों को समझाने के लिए एक मेंटर रखा जाएगा, और जिसका उद्देश्य दूरस्थ क्षेत्रों में अनुसूचित जनजाति एसटी युवाओं को अपने प्रतिपालकों के साथ अपनी आकांक्षाओं, सपनों और प्रतिभाओं को साझा करने के लिए डिजिटल प्लेटफॉर्मों का उपयोग करने में सक्षम बनाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात। साथियों बोर तो नहीं हो रहे? एक्चुअली क्या है कि मैं थोड़ा सनकी टाइप आदमी हूँ। निम्न में से किस देश के प्रख्यात साहित्यकार, शिक्षाविद और प्रोफेसर अनीसुज्जमान का निधन हो गया है? Option A Bharat, option B Pakistan, option C Afghanistan और ऑप्शन डी बांग्लादेश। तो साथियों अभी हाल ही में प्रख्यात साहित्यकार, शिक्षाविद और प्रोफेसर अनीसुज्जमान का निधन हो गया है। और अनीसुज्जमान किस देश के थे? Bangladesh. Option D right answer है बांग्लादेश। बात की जाए प्रख्यात शिक्षाविद और साहित्यकार प्रोफेसर अनीसुज्जमान की, तो इनके बारे में बात करते हैं तो यह प्रोफेसर अनीसुज्जमान वर्ष 2012 से बांग्ला अकादमी के अध्यक्ष थे।
ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ भाषा आंदोलन में भी भाग लिया था। प्रोफेसर अनीसुज्जमान ने अपने शानदार कैरियर में शिक्षाविद, अकादमिक, लेखक और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में विभिन्न पुरस्कार प्राप्त किए हैं और इन्हें वर्ष उन्नीस सौ पिचासी में एकुशी पदक से सम्मानित किया गया। 2014 में भारत सरकार द्वारा इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार भी प्रदान किया गया, यानी कि इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, निम्न में से किस राज्य की पुलिस ने इंडियन रोबोटिक्स सॉल्यूशन यानी कि आईआरएस के सहयोग से थर्मल कोरोना कॉम्बैट हेडगियर नामक एक नया उपकरण लॉन्च किया है? Option A Rajasthan police, option B Delhi police, option C Uttarakhand police और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश पुलिस। तो साथियों, थर्मल कोरोना कॉम्बैट हेडगियर किसने विकसित किया है, यानी कि लॉन्च किया है किसने? दिल्ली पुलिस ने। Option B right answer Delhi police. यह कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा। साथियों, इसके बारे में बात की जाए तो यह उपकरण जो है क्या काम करेगा, तो इस उपकरण के हम बारे में हम बात करते हैं। तो इस उपकरण को कोविड उन्नीस के से फ्रंट लाइन कोरोना योद्धाओं को सुरक्षित रखने के लिए लॉन्च किया गया है और यह एक अनूठा उपकरण है जो पुलिसकर्मियों को दस पंद्रह मीटर की दूरी से ही बड़ी संख्या में लोगों के तापमान का पता लगाने में सक्षम बनाता है और सोशल डिस्टेंसिंग के मानदंडों का पालन करने में भी मदद करेगा। Thermal corona combat headgear frontline कार्यकर्ताओं को अस्पतालों, सुपरमार्केट और भीड़भाड़ वाले क्षेत्रों जैसे सार्वजनिक क्षेत्रों में उनके संपर्क में आए बिना लोगों को स्कैन करने में सक्षम बनाएगा। साथ ही इसमें केंद्रीयकृत नियंत्रण केंद्र को सीधे लाइव इमेजरी भेजने की भी सुविधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या नौ, निम्न में से वह कौन सा राज्य है जहां क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया है? Option A Rajasthan, option B Gujarat, option C Karnataka, option D Uttar Pradesh. तो साथियों, विश्व का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया राजस्थान में, राजस्थान के जोधपुर में। राजस्थान की बात की जाए तो राजस्थान की राजधानी जयपुर, एक्चुअली मैं भी राजस्थान से ही हूँ। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। और साथियों, राजस्थान राज्य को आपनो राजस्थान पधारो मारे देश, धरती धोरारी। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान, जिसका क्षेत्रफल तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर है। साथियों, बात करते हैं कि कौन सा सोलर पार्क विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क स्थापित किया गया राजस्थान में। ऑप्शन ए राइट आंसर है राजस्थान। तो राजस्थान में जोधपुर में स्थित भड़ला सोलर पार्क क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क बन गया है।
और इससे पूर्व कौन सा था? कर्नाटक के तुमकुर जिले के पावागढ़ सोलर पार्क को विश्व का सबसे बड़ा सोलर पार्क घोषित किया गया था। यानी कि वर्तमान में किसे किया गया? भडला सोलर पार्क को। इससे पहले कौन सा पार्क था? पावागढ़ सोलर पार्क कर्नाटक का। जो भडला सोलर पार्क है वह चौदह हजार एकड़ क्षेत्र में फैला है और इसमें 18 बड़ी कंपनियों के कुल 36 सोलर प्लांट स्थापित हैं। जबकि कर्नाटक के तुमकुर जिले के पावागढ़ सोलर पार्क का शक्ति स्थल तेरह हजार एकड़ का है। जो भडला सोलर पार्क है यह पार्क कुल 300 मेगावाट उत्पादन के साथ मेरकॉम इंडिया संस्था द्वारा इसे विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट घोषित किया गया है। नेक्स्ट और आज का अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन संख्या 10, निम्न में से किस केंद्रीय मंत्रालय ने किफायती व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई का सफलतापूर्वक पेटेंट कराया है? ऑप्शन ए कृषि मंत्रालय ने, ऑप्शन बी स्वास्थ्य मंत्रालय ने, ऑप्शन सी सड़क परिवहन मंत्रालय ने, ऑप्शन डी रक्षा मंत्रालय ने। तो साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है कि पीपी यानी कि किफायती व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपी का सफलतापूर्वक पेटेंट किसने करवाया है? रक्षा मंत्रालय ने। डिफेंस मिनिस्ट्री रक्षा मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय के वर्तमान में केंद्रीय मंत्री कौन है? केंद्रीय मंत्री हैं राजनाथ सिंह। तो रक्षा मंत्रालय द्वारा भारतीय नौसेना द्वारा विकसित कम लागत वाले व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरणों यानी कि पीपीई किट, जिसमें कि एन नाइन्टी फाइव का मास्क, पूरा full body cover suit, goggle, shoes इत्यादि उपकरण होते हैं, उसके लिए राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम एन आर डी सी के सहयोग से एक पेटेंट दायर किया गया है। नौसेना द्वारा विकसित यह उपकरण एक विशेष कपड़े से बना है जो बाजार में उपलब्ध अन्य पीपीई के मुकाबले उच्च गुणवत्ता और उच्च श्वसन क्षमता प्रदान करता है। और पीपीई के एक पायलट बेंच का उत्पादन पहले ही मुंबई के नेवल डॉकयार्ड में किया जा चुका है। तो साथियों ये था आज का हमारा करंट अफेयर्स जीके। और अब बात करते हैं आज के क्वेश्चंस ऑफ द डे की। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल द्वारा विजाग गैस त्रासदी के संबंध में आदेश किस श्रेणी में पारित किया गया है? Option A strict liability principle, option B absolute liability, option C उपरोक्त दोनों और ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। और इस क्वेश्चन का आंसर आपको Comment box में देना है। इसके अलावा आप मॉर्निंग सवा पाँच बजे लाइव हमारे video को देखिए, चैट बॉक्स में आंसर दीजिए, मेरे साथ चैट में रहिए लाइव।
साथियों, video अच्छा लगे हो तो लाइक करें, कमेंट जरूर करें। Video अच्छा लगे या बुरा लगे कमेंट तो करना ही है। हमारी बार बार विनती है कि साथियों कमेंट जरूर करें, video का PDF डाउनलोड करें, क्वेश्चंस का PDF डाउनलोड करें, फ्यूचर के लिए अपने पास रखें और हमारे YouTube channel UV Competitions को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much, धन्यवाद। स्टे होम, बी सेफ, घर पर रहो, सुरक्षित रहो, कोरोना वायरस महामारी से बचो। आपका दिन शुभ हो।